एक संत पासे जई सेव के फरियात करी कि महाराज पत्नीन अस्वभाव पीत्तन छे कंटाडी गयोशू इनाची तोबा तोबा पोकारी गयोशू मरवाना विचारो आवेशे एनाथी डिवोर्स ले लेवाशे आप आशिरवाद आपो के कोई वांधा वचका वगर आप बला थ सेवक कहें मस्त बाबाजी लगन करता पेला बद्धू चेक करियो तू एनु घर एनु खांदान एनी रसोई एनु अभ्यास एनु रूप एनी आवड़त एनी बोल चाल बद्धू जफ्टू डेरतू मस्त बाबाजी बोलेया तो हवे वांधो क्या आयो एना रूपमा एना सेवक कहें मस्त बाबाजी एनु स्वभाव पित्तर जे साव जगड़ा खोर छे नानी नानी वात्मा जगड़ी पड़ेचे साचेज भगवा ने कया पापनी सजा आपी क्या आने मारी जोड़े भटकाड़ी बस तराम बाबाजी कहीं बोले है ये पहला मसालेदार दूद ना बे ग्लास माना स्मगी गए बाबाजी एक दूद नो ग्लास सेवक ने आपयो ने कहीं क्या तू पी जा सेवक कहीं बाबाजी पहला तमें पियो बाबाजी ए दूद नो एक ग्लास पोते लिदो ने विजो ग्लास है ना हात मा आयो आपयो ने कहीं ले पी जा पिला ये दूद नो ग्लास उपाड़े हो त्याहां बाबाजी कहीं उभरे ने बाबाजी ए दूद ना ग्लास मा सहेज भभूती नाखी ते कहीं हवे पी जा पिला सेवक ने दूद पी लिदा पछी मस्तराम बाबा ये पुछू क्यम लागियो दूद सेवक कहें बाबाजी एक दूद ने मा मसालेदार सरसलागे ने मस्तराम बाबा कहें पर बेटा इमा भसम हती ने इनासी दूद नो स्वाद भगड़े हो ने शेवप कहे बाबाजी आखो ग्लास मसालेदार दूद नो एमा चप्ती भबुत थोड़ी मजा बगाड़ी शके मस्तराम बाबा कहे बेटा चप्ती भस्म जो मसालेदार दूद ने बगाड़ी न शके तो आ होश्यार पत्नी नो एक जगड़ाणू स्वभावच छे बागी तो बद्धुज मज़ेदार शे तो एड़ाती तारी मजा केम बगड़े केम तू अटलो कंटाड़े ने मरवावी चारे चप्ती भस्म जो मसालेदार दूद नी मजा बगाड़ी न शके तो आ चप्ती जटली वातमा तू तो बान पोकार फोड़ू चलावी लेता शीख चलावी लेता नहीं शीखे तो बिजी बत नहीं आवशे तो ए रुटिनाच चलशे सिवक कहे बाबाजी वाद तो साची छे जग्राडू स्वभावे तो चप्ती जी दुख छे आकी तो ए बद्धी वाते बराबर अच्छे ने चलावी लेवाना सूत्र ने लहीं ने उभो थेयो खरेखर चलावी लेता नहीं शीखे तेनों संसार लाबबो नहीं चाले सुख में तो नहीं जी चाले आ संसार मा परिवार मा व्यार मा के व्यापार मा नभावी लेता पचावी लेता चलावी लेता शेकों जरूरी जे जो शान्ति जरूरी लगती होए तो खरेखर तमार सुखे होए